Idioms and phrases day second. Dear, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आपको पता ही होगा कि idioms and phrases आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, प्रत्येक एग्जाम में इनका कितना योगदान होता है। बट हम स्टूडेंट्स को ये idioms and phrases आसानी से याद नहीं होती और भूल भी जाते हैं अक्सर। इसीलिए English Depo के चैनल पर idioms and phrases की आपको सीरीज मिल जा रही है। प्रत्येक दिन आप पांच-पांच idioms को सीखेंगे। ऐसी टेक्निक से, ऐसा सीखो कभी ना भूलो वाली टेक्निक से। मैं पवन आपको प्रत्येक दिन प्रत्येक idioms and phrases को बहुत ही unique technique से सिखाने का प्रयास करूंगा। आपने पहले दिन की क्लास को नहीं अटेंड किया था, आपने पहले दिन की वीडियो को नहीं देखा है तो जाइए सीरीज में, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी वीडियो। इस वीडियो के बाद उसको भी देख लीजिएगा। बढ़ते हैं आज की idioms की तरफ, जो कि आज पहला है fish in trouble waters. Fish का मतलब होता है मछली, ट्रबल मतलब परेशान, वाटर मतलब, वाटर्स मतलब तो समुद्र होता है, बट हमें समझना है, समझने के लिए हम पानी समझते हैं, ठीक। तो ये जो हमारी मछली है वो कहां पे है? परेशान पानी में है। अच्छा, अगर कोई परेशान हो और उसकी परेशानी में भी हम अपने आप का कुछ, मतलब अपना कुछ इंपॉर्टेंस ढूंढे, अपनी कोई, अपने आप को रहने के लायक बनाते रहें, उसकी परेशानी, वो परेशान है, उसकी परेशानी को हम ना देख करके हम उसमें रह रहे हैं, रह रहे हैं, तो क्या इसका क्या अर्थ निकल रहा है? हम उसकी विषम परिस्थिति का भी क्या उठा रहे हैं? फायदा उठा रहे हैं। यही तो होगा ना। देखो, पानी तो परेशान है, लेकिन क्या मछली उसकी परेशानी को समझेगी? बिल्कुल नहीं। ये पानी के बाहर बिल्कुल नहीं जाएगी, क्योंकि पानी के बाहर जाएगी तो ये मर जाएगी। इसीलिए ये पानी में रहेगी ही रहेगी, उस परेशान पानी में भी ये रहेगी। तो उस परेशान पानी यानी जो है उसकी विषम परिस्थिति है, फिर भी ये मछली अपना फायदा उठाएगी उसकी विषम परिस्थिति का। इसीलिए fish in trouble waters का मतलब होता है विषम परिस्थितियों का फायदा उठाना। अगर आप या कोई और किसी की विषम परिस्थितियों का फायदा उठाता है तो वो fish in trouble waters का प्रयोग करता है। इसको इंग्लिश में हम लोग कहते हैं to take advantage of the problems of others. आगे बढ़ते हैं डियर, तो a beehive. A beehive का मतलब क्या है? बी प्लस हाइव, beehive.
बी का मतलब मधुमक्खी होता है, हाइव का मतलब छत्ता होता है, beehive मतलब छत्ता। मधुमक्खियों का जो छत्ता होता है, आप इमेज में देख पा रहे होंगे, ये मधुमक्खियों का जो छत्ता है, इनके आसपास की जो जगह होती है जहां पे छत्ता लगा होता है या जो छत्ता ही होता है, क्या कभी खाली रहता है? यहां पे हमेशा मधुमक्खियां भिनभिनाती रहती हैं, हमेशा भिनभिनाती रहती हैं, हमेशा। ये क्या रहता है, इसका मतलब बिजी जगह होती है ना। मधुमक्खियों का छत्ता फिर क्या होता है, बहुत व्यस्त होता है। तो ऐसी कोई भी जगह जो बहुत व्यस्त होती है उसे ही कहा जाता है a beehive, क्योंकि यहां पे मधुमक्खियों जैसा हमेशा कुछ ना कुछ होता रहता है। मधुमक्खियां जैसे हमेशा वहां भिनभिनाती रहती हैं, उड़ती रहती हैं अपने छत्ते के पास, वैसे कोई जगह है जहां पे हमेशा कोई ना कोई इंसान रहता ही रहता है, उसका मतलब होता है a beehive. A crowded or busy place, a crowded or busy place को कहा जाता है a beehive, और इसी को हिंदी में कहते हैं व्यस्त जगह। डियर, आगे बढ़ते हैं। अ fair weather friend. ये अ fair weather friend का क्या मतलब होता है? देखो, फेयर का मतलब क्या होता है? उचित, ठीक ठाक। वेदर का मतलब मौसम, ठीक ठाक समय, ठीक ठाक मौसम का दोस्त, यानी ऐसा दोस्त जो सिर्फ हमारे ठीक ठाक समय पर हो, ठीक ठाक मौसम में हमारे पास रहता है और जब भी मौसम गड़बड़ होता है वो चला जाता है। तो इसका क्या अर्थ समझ पा रहे हो? इसका मतलब यह हो रहा है कि वो क्या है, सुख का तो साथी है बट दुख का साथी नहीं है। सुख में साथ रहता है और दुख में छोड़ के भाग जाता है। ऐसे इंसानों को कहा जाता है fair weather friend. English में हम लोग कहते हैं a person whose friendship can not be relied on in a difficult times. ऐसा इंसान जिसकी दोस्ती डिफिकल्ट टाइम में नहीं टिकती, जो अब डिफिकल्ट टाइम में आपके साथ नहीं रहता, ऐसे इंसान को कहते हैं fair weather friend. I hope कि आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं तो जो हमारी नेक्स्ट इडियम है get the sack. Get का मतलब प्राप्त करना, सैक का मतलब झोली, झोली प्राप्त करना। इसका क्या अर्थ निकलेगा? देखो, कोई कब झोली प्राप्त करता है? झोली प्राप्त करने का मतलब भैया ब-, कुछ अपना बोरिया बिस्तर उठाओ, अपना बोरिया बिस्तर बांध लो एक प्रकार से, या आप झोली लेके निकल जाओ, गेट ले लो झोली, हो गया। तो भैया जब कोई इंसान कोई काम कर रहा है, उस काम से उसको निकाल दिया जाएगा तो क्या होता है, फिर उसको उसकी झोली पकड़ा दी जाती है, उसका बोरिया बिस्तर बांध दिया जाता है कि लो अब निकलो तुम यहां से। तो get the sack का मतलब है नौकरी से बर्खास्त कर देना, झोली पकड़ा देना उसको, गेट ले प्राप्त कर।
लो पकड़ो, क्या पकड़ो, झोली अपनी पकड़ो, मतलब तुम निकल जाओ, अपना बोरिया बिस्तर पकड़ो निकलो, तो नौकरी से बर्खास्त कर देना। To be dismissed suddenly from a job, dismiss कर देना जॉब से अचानक, get the sack हो जाता है, झोली पकड़ा देना। और वैसे भी देखो अचानक अगर किसी को जॉब से निकाल दिया जाएगा तो बेचारे की स्थिति तो गड़बड़ रहेगी। अचानक निकला, प्लान तो है नहीं, बैकअप प्लान, तो उसको बेचारे को तो झोली उठानी पड़ेगी ना अपना जीवन गुजारने के लिए। झोली का मतलब सीरियसली वो ना लेना, बट काम ऐसा हो सकता है ना, झोली अब अपना निकल जाओ झोली लेकर के, तब तो अपनी का जीवन चला पाओगे। तो get the sack का मतलब है अचानक नौकरी से निकाल दिए जाना, to be dismissed suddenly from a job. जो लास्ट इडियम है that is hand in hand. Hand in hand, हाथ में हाथ। हाथ में हाथ कब होता है? इसका मतलब है जब कोई साथ साथ होता है तभी तो हाथ में हाथ होता है ना। हाथ में हाथ कब होता है? जब कोई साथ साथ होता है, तो साथ साथ hand in hand, together, एक साथ। अब एक साथ जा रहे हो, एक साथ कोई काम करता है, कोई कुछ भी होता है, या कोई गहरा रिलेशनशिप है, तब भी तो हाथ में हाथ डाल के चलते हैं लोग, बाहों में बाहें डाले रहते हैं, हाथ से हाथ पकड़ के चलते हैं क्लोज रिलेशनशिप में, तो साथ साथ टुगेदर, एक साथ है तो hand in hand होगा। तो hand in hand का मतलब होता है टुगेदर, साथ साथ, in a close relationship. Dear, I hope कि आज की भी ये idioms आपको समझ में आई होंगी। अगर आपको समझ में आई तो अपने इस English Depo चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो, और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि यहां पे आपको पूरी संपूर्ण इंग्लिश ऐसे वंडरफुल वे में सिखाई जाएगी, यानी ऐसा सीखो कभी ना भूलो वाली टेक्निक से सिखाई जाएगी। आपको संपूर्ण इंग्लिश यहां पर बेसिक टू एडवांस सिखाई जाएगी, वो भी विदाउट एनी कास्ट। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखो। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।